हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको फ्लावर का बहुत ही स्पेशल और बहुत ही अच्छा स्टेप बताऊँगी, क्योंकि फ्लावर जिस तरीके से हमको लगाना रहता है तो वो बहुत अच्छे से उभर के आता है। ये चीज़ आपको नहीं पता होगा कि हमारा फ्लावर किस तरीके से उभरेगा। तो सबसे पहले आप बेस रेडी करिए। मैं बेस रेडी कर ली हूँ, इसमें क्रीम लगा के इसको मैं सेट कर ली हूँ फ्रीज़र में, और मैं आप लोगों को ही वीडियो दिखाने के लिए फ्लावर बना के रखी हूँ। फ्लावर मेरी रेडी हो चुकी है। चलिए मैं इसको आपको दिखाती हूँ मैं कैसे इसका बुके फ्लावर बोलते हैं एक्चुअली इसको, बुके सेट में किस तरीके से इसमें फ्लावर लगाना है इसको हम लोग बनाते हैं। तो आप सबसे पहले तो पैपिंग बैग ले लीजिए। पैपिंग बैग में आप क्रीम डाल लीजिए। क्रीम डालने के बाद जब आपको जितना दूर में जितना एरिया आपको लेना है बुके फ्लावर के लिए उतना दूर आप इसको लाइनिंग लीजिएगा इस तरीके से। ये ये ऐसे लगाइएगा, फिर उसके बाद एक ऐसे और करिएगा, फिर इधर से करिएगा आप। ये हमारा ऊंचा हो गया। ऊंचा होने के बाद आप एक लेयर और इसमें दीजिएगा इस तरीके से, तो ये उभरेगा ये। अब हम इसमें फ्लावर लगाएंगे। फ्लावर कटिंग करना भी आप ऐसे कटिंग करिएगा और कैंची आप बंद मत करिएगा। जब यहाँ हम फ्लावर रखेंगे तो हम इसको धीरे से रख के हम कैंची को अपना बंद कर लेंगे, अपनी तरफ खींच लेंगे। उसके बाद सेकंड फ्लावर लगाएंगे। देखिए इधर मैं लगा के दिखा रही हूँ आपको। ये देखिए मेरा फ्लावर उठते जा रहा है, जिस शेप में दे रही हूँ मैं उस शेप में वो आते जा रहा है। जी ऐसे लगाइएगा और इसी तरीके से आप लोग बुके फ्लावर को रेडी करिएगा। ये देखिए ऐसे कर लीजिएगा। आपको क्रीम से उसको हाइट देना बहुत ज़रूरी है। अब इसको आप ऐसे सेट कर लीजिएगा। सेट करने के बाद आप इसके चारों तरफ पत्ती बनाइएगा। देखिए मैं पत्ती कैसे बनाती हूँ। ऐसे ये इस तरीके से आप अपना बुके फ्लावर को रेडी कर लीजिएगा। देखिए ये उभर के आ रहा है, ये पूरा इसका बुके फ्लावर इस तरीके से। अगर हम इसमें क्रीम से लेयर नहीं देंगे, इसका सेट नहीं बनाएंगे तो ये दब जाएगा, इसका लुक अच्छा नहीं आएगा। तो इसको आप सेट करिएगा पहले आप, उसके बाद ही उसमें फ्लावर रखिएगा।
अब मैं इसका बॉर्डर करती हूँ, बॉर्डर भी आपको बताती हूँ। जब मैं हाथ सामने रखी तो इसको थोड़ा पीछे ले जाऊँगी, फिर ये लाते लाते मैं अपने हाथ को रोक दूँगी, फिर ये ले गई, फिर लाई, ले गई पीछे, सामने लाई। इस तरीके से आप पूरा बॉर्डर को करेंगे। जब सामने हम अपना हाथ लेंगे ना तब इसको नहीं पंचिंग करेंगे, ये ऐसा। तो आपका जो सेट है वो बहुत अच्छा बन के आएगा। ऐसे तरीके से।